बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम बनाने वाले हैं घर पर schezwan sauce बहुत ही आसान तरीक़े से और बहुत ही अच्छा बनकर ये तैयार होगा और बिल्कुल मार्केट जैसा बनकर ये तैयार होगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे लाल मिर्चें जो घर में अवेलेबल होती है आसानी से। अगर आपकी मिर्ची तेज़ है तो आप इसके बीजें निकाल सकते हैं, वरना अगर फीकी है मिर्च तो आप वैसे भी उसे भिगो कर रख सकते हैं। हम इसे दो घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। हमने इसके बीज नहीं निकाले हैं। दो घंटे के लिए हमने इसे भिगो कर रख दिया था। अब इसका पानी ड्रेन कर दिया। अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। अब बनाना शुरू करते हैं schezwan sauce. ये वो पेस्ट है जो हमने तैयार किया है। एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप की हुई, लहसुन डेढ़ चम्मच, अदरक एक चम्मच बारीक चॉप किए हुए, tomato sauce two teaspoon, soya sauce two teaspoon, vinegar four teaspoon. Vinegar थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। हम sauce को स्टोर करके भी रख सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक पैन लेंगे। पैन में हम डालेंगे फोर टेबलस्पून ऑयल। ऑयल भी हम इसमें ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। तेल अगर ज़्यादा हो तो sauce ख़राब नहीं होगा। तेल को अच्छा गर्म होने देंगे और फिर उसमें डालेंगे अदरक लहसुन बारीक चॉप किए हुए। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए, ये भी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे पेस्ट जो हमने तैयार किया है मिर्चों का और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
टोटल हमने इसमें हाफ़ कप पानी इस्तेमाल किया है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे ढककर तीन मिनट के लिए कम बत्ती पर रख देंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए और मिर्ची का कच्चापन निकल जाए। पानी सूख गया है और इसका कच्चापन भी ख़त्म हो गया है। अब हम इसमें सॉसेस डालेंगे। ये है टोमेटो केचप, सोया sauce और विनेगर। गैस की फ्लेम को अब हम बढ़ा देंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे चखकर देखेंगे तो उसमें sauce कम था, इसलिए हमने वन टीस्पून sauce और ऐड किया है, टोमेटो sauce. अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका पानी सूखने तक हम अच्छे से फ्राई करेंगे। दो मिनट गैस पर रखने के बाद देखिए ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। बहुत ही अच्छा बनकर ये हमारा sauce तैयार हो गया है। आप पिज़्ज़ा पर, सैंडविचेस पे, नूडल्स में और फ्राइड राइस में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। अल्लाह हाफिज़।